बच्चों के लिए पिता का साया, उनका साथ कितना ज़रूरी होता है, इसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। एक अच्छा पिता बच्चों की सेहत और उनके भविष्य से जुड़ी हर बात का ध्यान रखता है, लेकिन जब बात खुद की सेहत की होती है तो वो लापरवाही करते हैं। एक नई स्टडी में बताया गया है कि पिता बनने के बाद व्यक्ति के मोटे होने की संभावना बढ़ जाती है। उनका Belly Fat इसलिए भी बढ़ता है क्योंकि जिम्मेदारियों के आगे खुद पर ध्यान नहीं रहता है। लेकिन ये सही नहीं है। अगर पिता का वजन ज़्यादा होगा और सेहत खराब होगी तो इसका असर बच्चों पर भी पड़ेगा। नमस्ते, मैं रमन हूं और आप हैं manchh पर। इस भागम भाग भरी जिंदगी में सेहत की कहाँ फिक्र है। इन सब के आगे एक पिता होने की चुनौती सबसे बड़ी है। वैसे तो पिता को बच्चों की खुशी की बहुत चिंता रहती है, लेकिन उनके पास अपने लिए समय नहीं होता है। चाहे वो बेटा हो या बेटी, उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखते हैं। बस बच्चों के भविष्य को ध्यान में रखकर पैसा कमा रहे हैं और इसी चक्कर में वो मोटे होते जा रहे हैं। शादी से पहले हैंडसम हुआ करते थे, लेकिन शादी के बाद पिता बनते ही चर्बी क्यों चढ़ने लगी? कोई सवाल को हंसकर भले ही टाल सकता है, लेकिन ये कोई हंसी की बात नहीं है। एक नई स्टडी बताती है कि कुंवारे लोगों की तुलना में पिता बनने के बाद पेट में चर्बी जमा होने का खतरा ज़्यादा होता है और उन्हें इसका नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। एक स्टडी के मुताबिक पिता बनने के एक साल के अंदर व्यक्ति का 3.5 से 4 पाउंड वजन बढ़ता है। 10,253 लोगों के 20 से 30 साल तक के इन लोगों का बॉडी मास इंडेक्स नापा गया था। आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि अमेरिकी मेडिकल जर्नल में छपी स्टडी क्या कहती है। दरअसल पिता बनने के बाद किसी भी व्यक्ति का वजन बढ़ सकता है और इसकी वजह सेहत को नज़रअंदाज करना होता है। साथ ही जिम्मेदारी और तनाव बढ़ने से भी वजन बढ़ सकता है। वजन बढ़ने से दिल की बीमारी, डायबिटीज़ और Cancer जैसी गंभीर बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए अगर आप पिता हैं तो आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखना ज़रूरी है। अपने खाने पीने का ध्यान रखने के साथ ही तनाव को भी खुद से दूर रखें। माना कि पिता बनने से आपकी जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं और घर की ज़रूरतों के हिसाब से आपकी चुनौतियां भी बढ़ गई हैं, लेकिन हालात कैसे भी हों आपके लिए खुश रहना ज़रूरी है। इसलिए अपने शौक को फिर से जिंदा कीजिए, आलस को छोड़िए, रोज़ फिजिकल एक्टिविटी करिए, योग करें, दौड़ लगाएं और पूरी मेहनत से अपना वज़न कम करिए, नहीं तो इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है।
कई स्टडी में ये दावा किया गया है कि मोटे पेरेंट्स के बच्चों का भविष्य भी वजन के रूप में ज़्यादा होता है, क्योंकि ज़्यादा वजन होना हार्मोन को प्रभावित करता है और इसका असर बच्चों तक जा सकता है। इससे डायबिटीज़ और दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। यानी पेरेंट्स के मोटापे का कनेक्शन बच्चों के मोटापे से है और इसलिए भी ज़रूरी है कि पिता खुद भी अपनी सेहत पर ध्यान दें। पेट की चर्बी कम करने की कोशिश करें और ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। इसके लिए बस मौजूदा लाइफस्टाइल में बदलाव करना होगा और उससे ज़्यादा फोकस खाने पीने में करना ज़रूरी है। पैकेज प्रोडक्ट से दूरी ज़रूरी है। इसके अलावा आप क्या खा रहे हैं और कितना खा रहे हैं इसका ख्याल रखना भी ज़रूरी है। जो भी खाएं आराम से खाएं और अपनी भूख से कम खाएं। डाइट की क्वालिटी का ध्यान जरूर रखें। खाने में विटामिन ए, डी, ई, सी और बी कॉम्प्लेक्स का ध्यान रखें। खाने के साथ साथ आप कितना पानी पी रहे हैं इस पर भी नज़र बनाए रखें। 2.5 से 3 लीटर पानी पीने की सलाह दी जाती है, जो हीट स्ट्रोक और दूसरे मेटाबॉलिक कंडीशन के लिए ज़रूरी है। तनाव दूर रखने के लिए पूरी नींद लें। ध्यान और योग भी इसमें कारगर साबित हो सकते हैं। खुद को रिलैक्स करने के लिए परिवार के साथ क्वालिटी टाइम बिताएं। लेकिन सबसे ज़रूरी है कि रोज़ाना 30 मिनट एक्सरसाइज करें। इसमें वॉकिंग, रनिंग, जॉगिंग, साइकिलिंग और स्विमिंग करना फ़ायदेमंद रहेगा। लगातार कुर्सी पर बैठने की आदत को नज़रअंदाज करें और हर 30 से 40 मिनट के बाद कुर्सी से उठकर शरीर को स्ट्रेच करें। अगर आप काम के दौरान इन तरीकों को अपनाते हैं तो आपको इसका फ़ायदा भी तुरंत देखने लगेगा। खाने पीने में सावधानी और फिजिकल एक्टिविटी के ज़रिए पापा के पेट की चर्बी कंट्रोल हो सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि लाइफस्टाइल में बदलाव लाकर इसकी शुरुआत father's day के मौके पर करके अपने बच्चों को तोहफा दें। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।